Hello friends, welcome to my channel. तो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे fruit custard. ये बहुत ही टेस्टी बनता है और बनाने में बहुत आसान है। इसे आप किसी भी त्यौहार पर बना सकते हैं या जब भी आपका इसे खाने का मन करे तब आप इसे बना सकते हैं। कोई भी मेहमान आए तब भी आप इसे बना सकते हैं। ये बहुत टेस्टी बनता है। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने एक कढ़ाई ली है। आप कढ़ाई या पैन कुछ भी ले सकते हैं। और अब हम इसमें डालेंगे दूध। तो मैंने यहाँ पर एक लीटर दूध लिया है। आप इसे आधा लीटर में भी बना सकते हो अगर आपको कम बनाना है तो। अब हम इसे अच्छे से बॉईल होने देंगे और जब तक इसमें उबाल आएगा तब तक हम आगे की तैयारी कर लेते हैं। तो मैंने एक बोल लिया है, इसमें डालेंगे चार चम्मच कस्टर्ड पाउडर। एक लीटर दूध के लिए हमें चार चम्मच कस्टर्ड पाउडर लेना है। अगर आप आधा लीटर दूध में बना रहे हैं तो सिर्फ दो चम्मच कस्टर्ड पाउडर लेना। और अब हम इसमें डालेंगे ठंडा दूध और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसे गर्म दूध में मिक्स ना करें, नहीं तो इसमें लम्स पड़ जाते हैं। और ये देखिए अच्छे से मिक्स हो गया है। इसे पहले से ही अच्छे से मिक्स करके रख लेना है। और ये देखिए दूध भी हमारा बॉयल होने लगा है। इसे अच्छे से पाँच मिनट के लिए बॉयल होने देंगे। इसे मीठा करने के लिए आप इसी टाइम इसमें चीनी डाल सकते हैं। मीठा आप इसे अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग रख सकते हैं, कम या ज़्यादा जैसा भी मीठा आपको खाना पसंद है आप उसी हिसाब से इसमें मीठा डाल सकते हैं। और अब ये अच्छे से बॉयल हो गया है तो हम इसमें डाल देंगे ये कस्टर्ड पाउडर जो हमने घोल कर रखा था। इसे थोड़ा थोड़ा करके डालना है और इसे लगातार चलाते रहना है। एक साथ सारा इसे नहीं डालना है, थोड़ा थोड़ा करके हम इसे मिक्स करते जाएंगे, लगातार चलाते जाएंगे। और ये देखिए थोड़ा सा गाढ़ा होने लगा है। अब हम इसमें डाल देंगे चीनी। अगर आपने पहले चीनी नहीं डाली है तो इस टाइम भी आप चीनी इसमें डाल सकते हैं। अब इसे लगातार चलाते रहेंगे। 10 से 15 मिनट तक हम इसे अच्छे से पकाएंगे तो इसमें गाढ़ापन आ जाएगा। आप इसे बनाकर ज़रूर देखना, बहुत ही टेस्टी बनता है ये और सभी को बहुत पसंद आता है। तो आप इसे एक बार ट्राई ज़रूर करना, ये आपको ज़रूर पसंद आएगा। और ये देखिए अच्छे से थिक होने लगा है। हमने इसे 10 से 15 मिनट अच्छे से पकाया है और ये काफ़ी अच्छे से गाढ़ा हो गया है। हमें बिल्कुल ऐसी ही कंसिस्टेंसी चाहिए। अब हम गैस बंद कर देंगे और रूम टेम्परेचर पर आने के बाद इसे फ्रिज में ठंडा होने के लिए रख देंगे। तीन चार घंटे बाद मैंने इसे फ्रिज से निकाल लिया है। मैंने कुछ फ्रूट्स लिए हैं, इन्हें छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया है। इन्हें हम कस्टर्ड में डालेंगे। आप अपनी पसंद के अकॉर्डिंग और भी फ्रूट्स इसमें डाल सकते हैं।
पानी वाले फ्रूट्स इसमें नहीं डालने हैं। मैंने यहाँ पर काले और हरे अंगूर लिए हैं, सेब और अनार के दाने लिए हैं और इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप इसमें केला भी डाल सकते हैं। इन्हें मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम इन्हें सर्विंग बोल में निकाल लेंगे। और ये देखिए, एकदम क्रीमी क्रीमी हमारा fruit custard बनकर तैयार हो गया है। आप इसे ज़रूर ट्राई करिए, ये आप सभी को बहुत पसंद आएगा। खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। इसकी गार्निश के लिए हम ऊपर से थोड़े से फ्रूट्स डाल देंगे। मैंने ऊपर से थोड़े से बादाम डाल दिए हैं, आप यहाँ पर काजू भी डाल सकते हैं। और ये देखिए हमारा fruit custard बनकर तैयार है। इसे आप फ्रिज में रख दीजिए और जब भी आपका मन करे इसे निकालिए और खाइए। तो अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पर पहली बार आए हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना और साथ में बेल आइकन पर भी प्रेस ज़रूर कर लेना, जिससे मेरी आने वाली हर नई रेसिपी का आपको नोटिफिकेशन मिलेगा। तो चलिए मिलेंगे फिर एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए राधे राधे।